आपका कॉम्पिटिटर आपसे कहीं आगे निकल रहा है, आपको उससे आगे निकलने के लिए अपने आप को किसमें डालना पड़ेगा, एक ऐसी स्किल में डालना पड़ेगा जहाँ आप अपने क्लास को क्या कर सको, ज्यादा से ज्यादा निचोड़ सको। क्लास का काम क्लास में ही खत्म हो जाना चाहिए। कई ऐसे स्टूडेंट हैं, आप लोगों ने भी अपनी लाइफ में मेंशन किया होगा या महसूस किया होगा कि जब आप क्लास से निकले होगे तो आपको याद भी नहीं होगा टीचर ने आज क्या पढ़ाया, ऑर्गेनिक पढ़ा रहा था या इनऑर्गेनिक पढ़ा रहा था, बिल्कुल पता नहीं चला, अकबर पे था या बीरबल पे था या इधर इधर आ गया, क्या नाम है, मॉडर्न पे, नहीं पता चला। क्लास शुरू हुई, क्लास खत्म हो गई, आप अपनी दुनिया में हैं। हुआ होगा कई बार, इसको बोलते हैं पैसिव स्टडी। आपको नहीं पता कि आपके वो 2 घंटे, वो एक दिन या आपका ये 2 दिन या आपकी जो आदत है आपको कहां ले जाकर मारेगी। ठीक है, उनसे जाकर पूछिए जिनका इस बार इंटरव्यू इन्होंने दिया और 8 नंबर 7 नंबर, मेरे कई स्टूडेंट हैं जिनका इतने कम कम नंबर से नहीं हुआ, ठीक है, जिनको मैं जानता हूं, जो बाहर से मेरे साथ आकर जुड़े थे और इतने कम मार्क्स उनका नहीं हुआ। उनसे पेन पूछिए कि ये पेन क्या था। 10 नंबर 15 नंबर का एक क्वेश्चन होता है, एक क्वेश्चन के बराबर भी मतलब मार्क्स नहीं रहेगा, तो 8-8 नंबर से उनका जो सिलेक्शन रुका है फाइनल। अब आप सोचिए वो कितना पेनफुल प्रोसेस रहा होगा। सो, आपको हर समय अपना ऑप्टिमम करना होगा, अपना बेस्ट देना होगा, और बेस्ट की शुरुआत होती है क्लासरूम से। ठीक है, जब आप क्लास में बैठिए तो आप एक्टिव लर्निंग करिए, पैसिव लर्निंग आप करेंगे। आप अंदाजा लगाइए कि पर डे 3 घंटे की आपकी क्लास होती है, एक हफ्ते में कितनी क्लास, मान लो 5 डेज आपका जो है क्लास है, तो कितने घंटे गए, 15। ठीक है, महीने में कितने गए, 60, 60 घंटे, तो एक साल में कितने घंटे, 720। अब आप अंदाजा लगाइए 720 घंटे अगर एक साल में आपके बर्बाद हो जाते हैं तो आपका आउटपुट क्या रहेगा, 720 आवर्स। ये 720 आवर्स अगर आप यूज करते हैं तो आप कहां तक जा सकते हैं। सो द नेक्स्ट स्किल मैं आप लोगों को सिखाऊंगा, वो आपको मैं सिखाऊंगा नोट मेकिंग स्किल, यानी कि एक्टिव लर्निंग स्किल। और एक्टिव लर्निंग स्किल करके आप अपनी जो ये क्लास, आप लोग जो है कहते हैं कि क्लास में मैं जा रहा हूं, इसके बाद मैं कितना पढ़ूंगा, क्लास में आपको क्लास की चीजें तैयार हो जानी चाहिए, ये आपको सीखना पड़ेगा। ये आप चाहे कितनी भी आपको मेहनत करनी पड़े, आप इसको पहला जो है दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मानिए, आपको अपनी क्लासेस को आज से याद रखिएगा, क्लासेस को ऑप्टिमली यूटिलाइज करना है, यानी इसको हम लोग बोलते हैं एक्टिव लर्निंग। एक्टिव लर्निंग यानी आपको सक्रिय रहकर सीखना है। दूसरा नियम जो आपके कॉन्सेप्टर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, आपको पूरी सक्रियता के साथ, और सक्रियता के 2-3 नियम होते हैं। पहला, हम लर्निंग करते कैसे हैं, एक सुनकर, बाय लिसनिंग। दूसरा, जो स्टूडेंट हमारा होता है देखकर, बाय सीइंग। एंड तीसरा, अनुभव कर, यानी ज्ञानेंद्रियों का इस्तेमाल कर, सेंसेस, राइट। तीन तरह से हमारी मेजर जो होती है वो लर्निंग होती है। नंबर वन, सुनकर बाय लिसनिंग, देखकर बाय सीइंग एंड अनुभव कर बाय एक्सपीरियंस, राइट। जब हम सुनकर लर्निंग करते हैं, आप देखिएगा, जैसे आप बड़े मजे से मेरी बात सुन रहे हैं और आप बड़े, कोई सर इधर दीवार पे है, कोई आराम से बैठा हुआ, कुछ हाथ ऐसे बंद है, आप सुन रहे हैं। माइंड के हिसाब से आप जब सुनकर लर्निंग करते हैं तो आप केवल ग्यारह परसेंट लर्न करते हैं। जब आप ऑप्टिमली क्लास में हो तब, आपका कॉन्सेंट्रेशन हो तब आप ग्यारह परसेंट केवल सीख पाते हैं। सपोज दैट मैंने हंड्रेड कॉन्सेप्ट पढ़ाए, आप कितना सीखोगे? ग्यारह परसेंट। अभी दूसरी बात बाकी है, हम भूलते कैसे हैं, ये तो हमने सीखा, हम भूलते कैसे हैं। ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स हम किसी भी पढ़ी हुई चीज का अस्सी परसेंट भूल जाते हैं। आज से दो साल तीन साल बाद तुम्हें एग्जाम देना है, चौबीस घंटे के अंदर हम किसी भी, ये माइंड, ये प्रूव्ड है, ये साइंटिस्ट कहते हैं, हम अस्सी परसेंट किसी भी चीज की बात भूल जाते हैं। इस बार जब बोर्ड का एग्जाम दिया होगा तो तुम्हें बड़ी ऐसे एक्सपीरियंस हुए होंगे, अरे यार वो कॉपी के ऊपर लिखा हुआ था, वो यार इस वाले पेज पे था, याद नहीं आ रहा था, वहां पेन ऐसे तुम पकड़े होगे और जोर जोर से मार रहे होगे, यार याद आ जाता तो मैं इसका आंसर कर लेता। हुआ था? सबके साथ हुआ होगा, सबके साथ हुआ होगा, क्योंकि वो धुंधली धुंधली यादें थी। यहां धुंधली यादों की कीमत बहुत ज्यादा है, यहां निगेटिव मार्किंग होती है। ये धुंधली यादें जो है वो पीछे वाले से आंसर से निकाल लेती हैं, वहां तो तुम्हारी निगेटिव मार्किंग नहीं थी ना, यहां निगेटिव मार्किंग होती है, निगेटिव मार्किंग खा जाती है तुम्हें। सो याद रखिएगा, अगर मैं सुनकर किसी चीज को महसूस करता हूं तो मैं ग्यारह परसेंट जाऊंगा। अगर मैं किसी चीज को देखकर लर्न करता हूं, मतलब सीइंग, मैं उसको क्लास में हूं, तो मैं लगभग जो है वो बयासी परसेंट से तिरासी परसेंट तक जाता हूं ऑप्टिमली रहने पर। ऑप्टिमली देखना दो चीजों से होता है, याद रखिएगा, एक बाई आईज, आंखों से, और एक बाई माइंड। यहां देखने को लेकर कंफ्यूज मत होना, यहां देखने को लेकर कंफ्यूज मत होना। जनरली जो अनट्रेन्ड माइंड होता है, ठीक है, जो अनट्रेन्ड माइंड होता है, जिसको प्रशिक्षित नहीं किया जाता है, वो जनरली आंखों से देखता है, ठीक है। वी हैव सम पिक्चर्स, हमारा दिमाग जो है उसको पिक्चर्स को एक्सेप्ट करता है, and then next slide, then next slide, then next slide, हमारा दिमाग में इसमें चलता चला जाता है। एक होता है माइंड से देखना, ठीक है, यानी कि जब हम कोई भी चीज सुन रहे हैं या पढ़ रहे हैं, वर्ड्स हमारे दिमाग कानों में पढ़ रहे हैं, हम उसको पिक्चर्स में कन्वर्ट करते हुए अपने दिमाग के साथ लिंक करते चलते चले जाते हैं। यानी टीचर कुछ पढ़ाता चला जा रहा है, मैं जो आपसे कह रहा हूं उसको अपनी आंखों से देखने की बजाय अपने दिमाग से देखो, और उस कंडीशन में अगर आपकी आंखें बंद भी हैं तो आपका दिमाग उसको तेजी से रिसीव करता है। यही रीजन है कि जब कोई योगी या मुनि या कोई व्यक्ति होता है तो आंखें बंद करके ध्यान लगाता है। नोटिस किया तुमने? जब भी ध्यान मेडिटेशन किया जाता है, कंसंट्रेशन किया जाता है, तो आंखें बंद करके करते हैं। वाई? क्योंकि वो जो होता है, ये जो आंखों की जो इमेजेस है उसको बंद करके अपने माइंड को जो है वो क्या करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं, और वहां से वो जो होता है वो हायर लेवल पे चले जाते हैं, ठीक है। चाहे वो कोई भी वैज्ञानिक हो, वैज्ञानिक भी आपने क्या देखा होगा, वो अपनी चेयर पे बैठ के बड़े लंबे समय तक आंखें बंद करके क्या होता है, वो सोचता रहता है। आइंस्टाइन किया करते थे, प्रोफेसर हॉकिंस किया करते थे। तो यहां पर जो होता है वो होता है मन की आंखों से देखना, यानी माइंड साइज को हम लोग बोलते हैं।
दिमाग की आंखें, दो तरह की आंखें होती हैं। ये 82% तब जब हम मन की आंखों से देख रहे हैं, यानी अपने दिमाग की आंखों से देख रहे हैं कि हम उस चीज को विजुअलाइज कर रहे हैं, इसको हम लोग बोलते हैं विजुअलाइजेशन, यानी इसको हम लोग बोलते हैं कल्पना शक्ति। आइंस्टाइन ने एक बार कहा भी था कि कल्पना ज्ञान से अधिक शक्तिशाली है, imagination is much powerful than knowledge, ये आइंस्टाइन की लाइन है। और वो अपनी सारी खोजें अपने दिमाग में किया करते थे। सो दो तरीके से देखता है। एक हमारा स्टूडेंट क्या होता है, कई बार ऐसे देखता है क्लास में, ठीक है, बॉडी लैंग्वेज पकड़ में आ जाती है, वो बोर्ड की तरफ देख रहा होता है लेकिन उसका दिमाग कहीं और की तरफ होता है, सब कुछ उसके दिमाग में चल रहा होता है। सो इसका मतलब है कि वो क्लास में सिर्फ बैठा हुआ है, उसकी आंखें खुली हुई हैं, लेकिन उसका दिमाग क्या है, बंद है। यहीं पर वो दायरा तय होता है कि एक स्टूडेंट स्मार्ट स्टडीज करेगा या स्टूडेंट जो है वो पैसिव स्टडी करेगा। One who opt the active learning, मेरे से गारंटी ले लो कि कोई तुम्हारे तुम्हारी जगह रोक नहीं पाएगा, क्योंकि तुम्हारा हर मिनट, हर घंटा, हर दिन एक बहुत प्रोडक्टिव दिन में कन्वर्ट हो जाएगा। आप जो पढ़ोगे वो आपके दिमाग में ज्यादा से ज्यादा आना शुरू हो जाएगा और उसके लिए आपको अपने दिमाग को इंगेज करना पड़ेगा। It is a not easy process, ये इतना इजी नहीं है। इसको सिखाने में मुझे कम से कम छह महीने सात महीने आपको देना पड़ेगा और आपको लगातार मेरे को फॉलो करना पड़ेगा कि इसको कैसे किया जाता है। और लेकिन उसके बाद जो है आपकी क्लासेस का जो रंग रूट है वो चेंज हो जाएगा। बिल्कुल आप क्लास में जब बैठोगे तो आप ज्यादा से ज्यादा चीजों को रिसीव करोगे और आपको ये बात पता होगी कि आप लोगों को ये अंतर समझ में आ गया होगा। आप लोग इससे पहले भी जहां से भी आए हो, जिस बैकग्राउंड से भी आए हो, डिफरेंट डिफरेंट, वहां आपको ये महसूस हुआ होगा कि टीचर पढ़ा तो रहा है, उसकी कुछ आवाजें मेरे कान में पड़ रही है लेकिन मेरे दिमाग तक वो चीज नहीं जा रही है। घर जाने के बाद आपको ये तक आश्चर्य होता है कि आज टॉपिक क्या था पढ़ाई का। हुआ है, कई बार हुआ होगा। अब आप अंदाजा लगाइए, आज आप छोटी-छोटी बातों पे हंस रहे हैं, आज आपको 1 घंटे या 2 घंटे की कीमत समझ में नहीं आ रही है, लेकिन जब यही 2 घंटे मैंने आप लोगों को 1 साल की गणित बताई ना, कितने घंटे हुए? 720। कितने दिन होते हैं उसमें जरा निकाल के देख लीजिए। आप अपने कॉम्पिटिटर जो आपका सीट खाने के लिए बैठा हुआ है उससे आप कितनी दूर पहुंच गए। और अगर यहीं पर स्टूडेंट एक लाइन ड्रॉ करता है कि मुझे अपनी इस क्लास में से ही, यही मेरी जिंदगी है, 2 घंटे या 3 घंटे की क्लास, मुझे इसमें से ऑप्टिमम निकाल के बाहर कर देना है, एक्टिव स्टडीज करना है, मैं कहता रहा हूं वो हाफ जाएगा, एकदम जो है एग्जॉस्ट हो जाएगा क्लास में, लेकिन वो लर्न करके निकलेगा। तो उसको कितने घंटे का एज मिलेगा? 720 घंटे का। उसको 720 घंटे का एज मिलेगा, वो अपने कॉम्पिटिटर से बहुत बहुत आगे चला जाएगा। So this is the next skill. और अगर हम कोई चीज एक्सपीरियंस करते हैं, वी एक्सपीरियंस, वी डू, हमारी लर्निंग कैपेसिटी 93% से ऊपर हो जाती है। हमारी लर्निंग कैपेसिटी 93% से ऊपर हो जाती है। Same time, same teacher, same class, same material, NCERT, NIOS, जो भी कह लो, but where is the difference?
How your mind perceive the information. तुम्हारा दिमाग किसी भी सूचना को कैसे ग्रहण करता है। टीचर सेम है, क्लास में मैं ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं, मैं ये थोड़े नहीं कहूंगा बेटा मैं तुम्हें अच्छी वाली पढ़ाऊंगा, तुम्हें खराब वाली ज्योग्राफी पढ़ाऊंगा, बराबर पढ़ा रहा हूं, करंट अफेयर्स पढ़ा रहा हूं, इक्वल पढ़ाऊंगा। हर टीचर अपना बेस्ट दे रहा है, सेम क्लास है, सेम टाइम है, सेम घड़ी है, सब कुछ सेम चल रहा है, ठीक है, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर सेम है, but where is the difference? एक स्टूडेंट का माइंड अनट्रेंड होगा और एक स्टूडेंट का माइंड ट्रेंड होगा। मेरे लिए ये स्टूडेंट मुझे चाहिए, ये स्टूडेंट मुझे चाहिए जो अपनी क्लासेस का ऑप्टिमम निकाल सके। और मुझे ये स्किल्स आपको सिखानी है, how can you convert your study into your experience. आप अपनी स्टडीज को अपने एक्सपीरियंस में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। We have lot of method और बच्चे करते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे नोट्स हैं, ऐसे ऐसे तरीके हैं जिस पर आप अपनी स्टडीज को अपने एक्सपीरियंस में कन्वर्ट कर सकते हो। That is the one of the most important thing. So आज मे भी आप यहां भी हो सकते हो, हो सकता है इससे भी नीचे हो, 15-20 मिनट से ज्यादा कंसंट्रेशन ना, अभी जमाई आनी शुरू हो जाएगी ज्यादा देर सुनने के बाद, नींद आनी शुरू हो जाती है, बॉडी पैसिव। तो सवाल यह है कि मुझे यहां से आपको यहां लेकर जाना है, यह है पूरा सफर, यह है पढ़ाई के साथ साथ इन चीजों पर जहां आपको फोकस करना है। और इसीलिए मैं इसको ट्रेनिंग कैंप कहता हूं। This is not the classes कि जहां आप आएंगे, प्रवचन सुनेंगे और घर चले जाएंगे। So this is for the प्रवचन, ठीक है। तो ये प्रवचन नहीं है, ये ट्रेनिंग क्लासेस हैं। इसीलिए मैं टॉपर 50 बैच को मैं इनवाइट करता हूं, केवल 50 बच्चे, और मेरे ख्याल से वी हैव डन, ठीक है, in this particular batch and we are going far ahead, ठीक है, सुबह और शाम दोनों मिलाकर we have enough student. So इस कंडीशन में जो है वो हम आपको ट्रेनिंग के साथ लेकर जाएंगे कि आपको यहां से यहां तक शिफ्ट करना है, but is not easy task. इसके लिए जो सबसे मुझे इंपॉर्टेंट चीज चाहिए वो आपका डेडिकेशन चाहिए। ओनली थिंग कि मेरा टीचर जो मुझसे कह रहा है मुझे उसको फॉलो करना है, चाहे वो मुझे पसंद हो या ना पसंद हो। बहुत एक छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है, किसी भी आदत को बदलना सबसे कठिन काम है। बेचैन हो रहे हो, बॉडी इधर उधर मूवमेंट कर रही है, थकान हो रही है, होगा, अभी तो बहुत लंबा सफर है। अब तुम्हें डिसाइड करना है, जैसे इनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही है कि ये थोड़ा सा इरिटेट से हो रहे हैं, ये अभी कुछ पकड़ नहीं पा रहे हैं कि हमें कहां जाना है, ये सबकी बॉडी लैंग्वेज समझ में आ रही है। सो अभी अगर इतनी थकान है, आज पहला दिन है, तो अभी हमें बहुत दूर जाना है, बहुत लंबी लंबी क्लासेस होनी है। जो आपका फर्स्ट ईयर है वहां तो हम आपको नर्चर करेंगे, सेकंड ईयर में आपकी तो सातों दिन क्लास होनी है आपकी, ठीक है, 7 डेज इन अ वीक, और उसमें कोई टाइम नहीं मिलेगा। अगर बॉडी इतनी जल्दी जो है वो गिव अप कर देगी तो फिर अभी दिल्ली तो बहुत दूर है, दिल्ली बहुत दूर है। और मैंने पहले दिन क्या बताया था, पहली क्लास मेरी कहां शुरू हुई थी, कीमत आप तय करेंगे, जितनी बड़ी कीमत दोगे उतनी बड़ी चीज मिलेगी। अगर IAS बनने का सपना देखा है तो कीमत के लिए तैयार रहो, और ठीक है, और ये कीमत तुम्हें छोड़कर कोई नहीं दे सकता। It is not about the money, it is about the dedication, it is about giving your temptation. अपने लालच को छोड़ना है, यहां पर नींद को छोड़ना पड़ेगा, अनुशासन लेकर आना पड़ेगा। ये कीमत कोई और नहीं चुका सकता, तुम्हारे पेरेंट्स भी नहीं, तुम्हारे सगे संबंधी भी नहीं। ये कीमत और केवल और केवल एक आदमी चुका सकता है, और वो आप हो। So if you are giving this particular cost, अगर ये प्राइस आप चुकाने के लिए तैयार हो तो देश का सबसे टॉप जॉब आपके लिए रेडी है।
And if you are not willing to give this particular price, और यही होता है, यही होता है, ठीक है। हम एक कोचिंग्स में जो है एक बहुत बड़ा ड्रीम लैंड क्रिएट करते हैं, बस आप आ जाइए क्लास में और आप IAS बनने के लिए सफर आपका शुरुआत हो गया। कोई ये नहीं बताता है कि इस पे तपिश कितनी ज्यादा है, लेकिन ये सब फालतू बातों पे हमें काम नहीं करना। मुझे केवल 50 चाहिए, 50 जिनके पास जुनून हो कि UPSC को छोड़कर उनके सपने में कुछ आता ही ना हो, बस मुझे केवल वही 50 चाहिए और मैं ऑलमोस्ट डन, मैं अपना काम लगभग पूरा कर रहा हूं, राइट। तो यहां पर जो है वो हमें इसी तरह काम करना है कि how can we think it. तो याद रखिएगा कीमत बहुत बड़ी है इसकी, लेकिन आपने लक्ष्य भी बहुत बड़ा बनाया है। अगर आप चपरासी बनना चाहते हैं तो आप उसके लिए अलग लक्ष्य बनाइए, उसके लिए अलग जो है सेगमेंट करिए। सिपाही दरोगा बनना चाहते हैं उसके लिए अलग जाइए, लेकिन आप एक प्रशासनिक अधिकारी बनने जा रहे हैं और ये कोई नौकरी नहीं है जिसको आप जो है सुबह 9 से शाम को 5 बजे करेंगे। आप एक एजेंट बनने जा रहे हैं बदलाव के। आप लाखों लोगों की जिंदगियों में चेंज करके आएंगे, लाखों लोग आपको जिंदगी भर दुआएं देंगे। आप कितने लोगों के घर में जो है अनाज पहुंचा सकते हैं, कितने लोगों को भूख से मरने से बचा सकते हैं, कितने लोगों को इस लू के थपेड़ों से बचाकर जो है रात में उनके लिए रैन बसेरा बनवा सकते हैं। आप बहुत कुछ कर सकते हैं, आप बहुत कुछ कर सकते हैं और अपने माँ बाप को आप किसी और जॉब में इतनी जो है सम्मान नहीं दे सकते, किसी में नहीं दे सकते। एक IAS ऑफिसर के माँ बाप को सर आंखों पे समाज बैठा के रखता है। तो अगर आप वाकई में इतनी बड़ी जो है चीज को हासिल करना चाहते हैं, इतने बड़े बदलाव के लिए जाना चाहते हैं, तो ये बदलाव की शुरुआत आपके अंदर से होगी, आपके अंदर से होगी और डिसिप्लिन से शुरू होगी। पहला डिसिप्लिन, कभी भी क्लास आपको नहीं छोड़नी है, चाहे जो हो जाए, ठीक है, चाहे जो हो जाए आपको क्लास नहीं छोड़नी है। क्लास से 10 मिनट पहले आना, write down it, write down it, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। क्लास से 10 मिनट पहले आना है। क्या करोगे 10 मिनट पहले आके? कहोगे मेरा टाइम बहुत कीमती है। क्या करोगे 10 मिनट पहले आके? First revision done 10 minute before. जो भी टीचर ने पढ़ाया है क्विक रिवीजन करोगे, बातचीत नहीं करनी है और भाई कहां कहां से आए हो, क्या करना है, नहीं, सिर्फ तत्काल क्या करना है उसको तुरंत के तुरंत जो है वो पहले कल मेरे टीचर ने क्या पढ़ाया है उसको तुरंत के तुरंत रिवाइज करना है, ठीक, डन। और जो चीज समझ में नहीं आ रही है उसको मार्क कर लेना पेंसिल से, मुझे अपने टीचर से इसके बारे में बात करनी है। आज जो ये क्लास में पढ़ाया गया है, कल जो पढ़ाया गया था उसमें मुझे बात करनी, मुझे ये समझ में नहीं आया। और विदाउट हेजिटेशन मेरी क्लास में क्वेश्चन पूछना बहुत मस्त है। अगर आप क्वेश्चन नहीं पूछोगे तो मैं भगा दूंगा क्लास से, ठीक है। आपको क्वेश्चन पूछना है, इसीलिए छोटा बैच हम बनाते हैं ताकि आप जो है अपने अंदर की हेजिटेशन को निकालो। अपने अंदर हो सकता है आप लोग ऐसी जगह से आए जहां आपसे क्वेश्चन पूछना मना किया जाता हो, डांट पड़ जाती हो, जो टीचर कह रहा है जो हमने पढ़ा दिया वही ब्रह्म वाक्य है, that is not truth, ठीक है। यहां आपको क्वेश्चन पूछना पड़ेगा, सर इसकी चीजें क्या हो सकती है, और जो आपकी कमियां हैं, मैंने अभी क्या लाइन लिखाई, अपनी कमियों को जानना और उन्हें दूर करना। अगर तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है कि अगर आप साइंस बैकग्राउंड के हो और आज आप, आपको आर्ट का सब्जेक्ट पढ़ाया जा रहा है और आपको समझ में नहीं आ रहा है, आस्क विद योर टीचर। आप वही क्लास में बात करो, क्योंकि यही आपको जो है वो नर्चर करना है। ये कॉन्सेप्टर बैच कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट के लिए। सेकंड, क्लास खत्म हो गई, टीचर ने कहा यस डन, क्या करोगे?
फिर 10 मिनट रुकोगे, फिर 10 मिनट रुकोगे, आप डन नहीं हुए हो। जो टीचर ने पढ़ाया है उसको वहीं के वहीं रिवाइज करोगे। राइट डाउन इट, ये रेगुलर आपका नियम होना चाहिए। वहीं के वहीं इसको रिवाइज करोगे। 10 मिनट्स रुकोगे, किसी से कोई मतलब नहीं है, जिसको जाना है वो जाए। We allow you to sit here, हम आपको अलाउ करते हैं। आपको क्या करना है, जो उन्होंने पढ़ाया है तत्काल जो है आपका revision. Why? According to the scientist, जो फर्स्ट रिवीजन होना चाहिए किसी भी चीज का, कोई भी इंफॉर्मेशन जो आपकी आ रही है, आपने जो गैदर किया है, 30 मिनट्स के अंदर हो जानी चाहिए। अदरवाइज हम उस चीज को होल्ड नहीं कर पाएंगे। हमारी जो मेमोरी होती है फ्लैश मेमोरी होती है, ठीक है, रैम और रोम मोबाइल में जानते होंगे, random access memory and read only memory. तो क्या होता है, फ्लैश मेमोरी क्या होती है, आएगी इंफॉर्मेशन चली जाएगी। आपको अपने दिमाग में लंबे समय तक इंफॉर्मेशन रोकनी है तो पहली रिवीजन जो होनी चाहिए, फर्स्ट रिवीजन, वो 30 मिनट्स के अंदर डन हो जानी चाहिए। That is the rule. लेकिन अगर आप क्लास में बिना रिवीजन किए उठ गए, जो टीचर ने पढ़ाया है, घर जाते जाते थकान हो गई, खाना खाया, लंच किया, एक्स वाई जेड किया, 30 मिनट से क्या हो जाएगा, एक्सेस हो जाएगा। हो सकता है कि आज शाम तक किताब ही ना उठे। अगर आपने 30 मिनट्स के अंदर इसको जो है रिवाइज कर लिया तो तत्काल के तत्काल क्या हो जाएगा, आपका जो आपको टीचर ने जो पढ़ाया है वो आपके दिमाग में सेटल डाउन हो जाएगा। डन। ये आपको जब तक आप यहां हैं तब तक आपको ये रूल फॉलो करना पड़ेगा। डन, ये आपको रूल फॉलो करना पड़ेगा। मैं एक बार फिर से समराइज करता हूं, मैं जिन चीजों को अभी तक मैंने बताया है इसको आप ध्यान से करिए। आपके पास कोई हड़बड़ी नहीं है। This is the most relaxing batch जहां पर हम बहुत धीरे धीरे अपने आप को जो है नर्चर करेंगे, अपने व्यक्तित्व निर्माण की तरफ जाएंगे, राइट, अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट की तरफ जाएंगे। So first thing where we started, मैं वहां से जो आपको एक बार रिवाइज कर रहा हूं। फर्स्ट थिंग स्ट्रेटजी, ठीक है। स्ट्रेटजी मींस मैं क्या करना चाहता हूं, यूपीएससी करना चाहता हूं, मैं जो भी मेरा ड्रीम है, कब मैं करना चाहता हूं। फर्स्ट थिंग यहां से आप शुरू करेंगे। दूसरा, आप मैकेनिज्म डेवलप करेंगे, मैं इसको कैसे करना चाहता हूं, हाउ, ठीक है, मेरा मैकेनिज्म क्या होगा। जैसे आज, आज मुझे हिस्ट्री पढ़नी है तो मेरे पास बुक कौन सी होनी चाहिए, मेरे पास उसके पेजेस, नंबर ऑफ पेजेस मान लो 500 पेजेस हैं, तो मुझे इसको पर डे कितने पेजेस इसके साथ जो है डील करना है, मुझे इसको पेज को पढ़ने के लिए मेरा जो है वो कितने घंटे लगेंगे। अब जैसे सपोज दैट ये हो सकता है कि 200, uh, वर्ड्स पर मिनट पढ़ती हो और ये हो सकता है 100 वर्ड्स पर मिनट पढ़ रहे हो। बहुत सूक्ष्म सी बात है, बहुत छोटी सी माइक्रो लेवल की बात है, लेकिन ये इतना डिफरेंस क्रिएट कर देगी आपको अंदाजा भी नहीं है, ठीक है। ये 200 वर्ड्स पर पेज पर मिनट पढ़ती हैं, ये 100 वर्ड्स पर मिनट पढ़ते हैं। एक घंटे बाद इनकी रीडिंग्स इनकी रीडिंग से कितनी ज्यादा होंगी, जस्ट डबल। एक पूरे दिन में ये नंबर ऑफ पेजेस इनसे क्या हो जाएंगी, डबल पढ़ेंगे। एक वीक में ये एक किताब पढ़ते हैं या दो वीक, एक, एक वीक में ये पूरी किताब खत्म कर देती हैं, इनको कितना टाइम लगेगा, 2 वीक। अगर एक वीक में ये डिफरेंस पैदा हो रहा है तो एक मंथ में कितना डिफरेंस पैदा होगा, 6 महीने में कितना पैदा होगा और साल भर में कितना पैदा होगा, जरा मुझे बता दो। हो सकता है कि एंड जो आपका ये साल है ये 10 किताबें इनसे ज्यादा पढ़ चुकी होंगी। अगर ये 10 किताबें इनसे ज्यादा पढ़ चुकी होंगी तो इनके पास जो इंफॉर्मेशन गैदर होगी इनसे क्या होगी, जस्ट डबल होगी। जब सेम डे में ये दोनों एग्जाम में बैठेंगे तो इनकी इंफॉर्मेशन ज्यादा काउंट होगी या इनकी इंफॉर्मेशन ज्यादा काउंट होगी?
जिसने ज्यादा पढ़ा है, जिसने ज्यादा पढ़ा है। अब आपको ये बात नहीं पता थी कि मेरे पर मिनट में कितने वर्ड्स मैं पढ़ता हूं, इससे इतना ह्यूज डिफरेंस कैसे क्रिएट हो सकता है। नहीं सोचा ना? That is known as mechanism, that is known as mechanism. हमारे स्टूडेंट क्या कहता है, अरे 2020 में IAS बनना है भाई को, कैडर राइडर भी लिख लिया, 2020 में जो हम IAS बनेंगे, लेकिन सोचा कैसे? ये कैसे पे बात नहीं हो रही। This is the mechanism. ये आपको सिखाना है कि आपने देखा कि 100 वर्ड्स पर मिनट और 200 वर्ड्स पर मिनट काउंट करके मैथमेटिकली कैलकुलेशन करके देख लो कितना डिफरेंस आ जाएगा। ये कम से कम साल के एंड में इनसे 10 किताबें ज्यादा पढ़ चुकी होंगी, और जब इनसे ज्यादा पढ़ेंगी तो इनसे अच्छा आंसर लिख पाएंगी कि नहीं लिख पाएंगी? लिख पाएंगी कि नहीं लिख पाएंगी? इनसे ज्यादा कोर्स ये कवर कर पाएंगी कि नहीं कर पाएंगी? और फिर आप कहते हैं मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ।